Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास इलेवेंथ के स्नैपशॉट बुक से द एड्रेस स्टोरी पढ़ेंगे, जो कि मार्गो मिनको द्वारा लिखा गया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये जो कहानी एड्रेस है, ये उस चीज से स्टार्ट होती है जहाँ पे हम देखेंगे कि एक विक्टिम है जो कि वार की वजह से अपने नेटिव प्लेस पे वापस रिटर्न हो रही है। ये कहानी एक बेटी के बारे में है जो कि अपने घर हॉलैंड में वापस आ रही है। वो इसलिए वहाँ पे आती है क्योंकि वो अपने माँ के जो बिलोंगिंग्स होते हैं युद्ध के बाद उसको वो खोजना चाहती है और उसी खोज के लिए वो हॉलैंड वापस आ रही होती है। जब वो अपने नेटिव प्लेस पे पहुंच जाती है तो वहां पे उसका स्वागत अच्छे तरीके से नहीं होता है और वो जो एड्रेस उसके पास होता है उस एड्रेस को वो फॉलो करती है। उस एड्रेस में लिखा रहता है हाउस नंबर 46 जो कि मार्कोनी स्ट्रीट में रहता है। वहां पे जाने के बाद जब दरवाजा खटखटाती है तो एक महिला दरवाजा खोलती है और वो उस लड़की को पहचानने से इनकार कर देती है। जो ऑथर है वो नोटिस करती है कि जो औरत अभी बाहर निकली थी वो उसकी माँ की हरे रंग की बुनाई की हुई स्वेटर पहनी हुई है और उसके बाद वो बहुत ज्यादा श्योर हो जाती है कि जहाँ पे वो आई है वो सही जगह है। और ऐसा भी नहीं हुआ कि जो वो महिला थी वो डिनाई कर दे कि उसकी माँ को वो नहीं जानती, ऐसा भी कुछ नहीं हुआ था। क्योंकि जो ऑथर है उनके रेजिस्टेंस के बाद भी वो जो महिला थी वो उसकी ना बातों को सुन रही थी ना समझ रही थी और अपने घर का दरवाजा उसने बंद कर लिया। जो ऑथर है वो वापस जाने लगती हैं और सोचने लगती हैं जो वो दिन बिताए होती हैं, क्योंकि उनको ध्यान आता है कि जो वो एड्रेस उनके पास है उन्होंने अपने माता से लिया था और वो भी बहुत साल पहले। और वहां से रिटर्न होने के बाद उन्होंने नोटिस किया कि बहुत सारे जो चीज थे उनके यहाँ से मिस हो रहे थे और वो ये भी सोच रही हैं कि वही वो समय था जब उनकी माँ ने उनको एड्रेस दिया मिसेस डॉर्लिंग का। ऑथर को पता चलता है कि मिसेस डॉर्लिंग उनकी माँ के साथ बहुत पहले रहा करती थी। इसका मतलब ये कि उनकी बहुत अच्छी दोस्त भी थी। जो ऑथर की माँ है वो सब प्रीसियस चीजें जो थी, वैल्यूएबल जो चीजें थी, वो मिसेस डॉर्लिंग के यहाँ छोड़ देती हैं ताकि उसको मिसेस डॉर्लिंग एकदम सेफ रखें। और इसी की वजह से बहुत साल बाद जब ऑथर को लगता है कि उन्हें वहां जाना चाहिए और जो उनका बिलोंगिंग्स, उनके माँ का बिलोंगिंग्स वहां पे है उसको लाना चाहिए। क्योंकि मिसेस डॉर्लिंग के उस कथन को वो सुन, सुनती हैं कि तुम वापस चली जाओ, फिर भी सुन के अनसुना करते हुए फिर से कोशिश करती हैं कि मिसेस डॉर्लिंग के पास एक बार और जाना चाहिए। पहली बार जाती है तो उन्हें वो पहचानने से इनकार कर देती हैं, लेकिन जब दूसरी बार वो वहां पे पहुंचती हैं तो जब दरवाजा खटखटाती हैं तो पंद्रह साल की एक बच्ची जो रहती है वो दरवाजा खोलती है। इससे ये पता चलता है कि उसकी जो माँ रहती है वो घर पे नहीं होती है। इट मीन्स मिसेस डॉर्लिंग घर पे नहीं होती हैं। और जो ऑथर हैं वो अपनी चाहत बताती हैं, अपनी ख्वाहिश बताती हैं कि वो उनकी माँ से मिलने आई हैं। तो वो जो लड़की रहती है ऑथर को घर के अंदर लेके जाती है और ऑथर जब घर में एंट्री लेती है तो बहुत ज्यादा सरप्राइज होती हैं, क्योंकि वो जो नोटिस करती हैं, जो चीज देखती हैं, देख के आश्चर्यचकित हो जाती हैं। वो और कोई चीज नहीं रहता है, वो उनके माँ का दिया हुआ जो सामान रहता है सेफली रखने के लिए, उन सब चीजों से मिसेस डॉर्लिंग का जो रूम रहता है वो भरा रहता है। जो रूम रहता है वो सिमिलर तो नहीं रहता है, लेकिन जो वहाँ पे सामान रहता है वो सब फेमिलियर होता है। ये चीज देखने के बाद वो बहुत अनकंफर्टेबल फील करना शुरू कर देती हैं। वो सब चीज देखने के बाद उनके मन का जो इच्छा रहता है वो अपने माँ का दिया हुआ यहाँ पे जो बिलोंगिंग है या फिर रखा हुआ बिलोंगिंग है उसको वापस ले जाए। इसलिए उसके बाद वो वो घर छोड़ देती हैं और चली जाती हैं और अपने मन में विचार करती हैं कि जो वो उनकी माँ ने एड्रेस दिया है उसको वो भूल जाएंगी। और उनके मन में ये भी विचार आता है कि अब जो चीज माँ ने मिसेज डॉर्लिंग के पास सेफ रखने के लिए सामान दिया है, अब उसकी भी उम्मीद हमें छोड़ देनी चाहिए कि हम उसे वापस पाएंगे। और फाइनली यहाँ पे आपका ये स्टोरी समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.